हर दास्तान के पीछे होती है कोई न कोई हकीकत चंद्रव्रिक्ष की दास्तान का जन्म हुआ था एमजॉन की जंगल से उस तिलस्मी पेड़ की एक पंखुडी में हर बीमारी और हर श्राप का इलाज है सदियों से कई लोग उस तिलस्मी पेड़ तक पहुचनी का रास्ता ढूंते रहें जिनमें सबसे ज्यादा मशूर थे शूरवीर टौन हॉपेटी अकीरे जिन्होंने चंद्रव्रिक्ष की पंखुडी को ढूनने की ठान ली थी लेकिन जंगल ने पंखुडी ले जाने नहीं दी इतिहास कहता है कि उनकी कोशिश नाकाम रही लेकिन दास्तान कुछ और ही कहती है कि पेड़ के रखवाले उन्हें ले गय थे और उनकी जान बचाई थी और अगीरे ने धमका के रखवालों से अमर्शूल मांगा वो नाया पत्थर जो चंद्रव्रिक्ष को ढूनने का जरीया है और फिर उसने कतलेया मचाया पर जंगल चुप नहीं बैठा उसने अगीरे और उसके साथियों को श्राब की बंदिश से बांदिया वो जंगल की बेडियों में हमेशा के लिए जकड़े रहे ना चैन से जी पाए ना मर पाए दास्तान तो यही कहती है